लगातार हम Export करते गए। फिर हमें लगा जर्मनी बहुत बढ़िया कंट्री है, और अपलोड होने के बाद सीधा हमारे पहले Client टेक्सास यूएसए में पहुंच गया। मतलब आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने हज़ार लोगों तक हमने proposal भेजा। और रोज़ हमारा यही काम होता था कि हमारी एक टीम बैठती थी, India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba. This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior, franchise showroom. नमस्कार दोस्तों, आज जो बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ ना, शायद ही इस तरह का वीडियो आपको यूट्यूब पर मिलने वाला है। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग आपको बता देंगे कि भाई Import Export ऐसे शुरू करो, Import Export करने के लिए तैयारी करनी चाहिए। आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको इस बात पर सोचने पर मजबूर कर देगी कि कैसे Import Export शुरू कर देना चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड, और मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड में ना हम लोग स्टेनलेस स्टील से बने modular kitchen, bathroom vanities, wardrobes, steel interior का Business करते हैं। और जब हमने Business की स्थापना 2012 में की थी तो पूरे इंडिया में Business को स्प्रेड ओवर करने के लिए हम लोग dealer, distributor, franchise, C and F सब कुछ बनाते चले गए, लेकिन हमने Export पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन जिस समय मैंने अपनी कंपनी बनाई थी, मेरी कंपनी का नाम था मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड। इसका मतलब ओवरसीज़ वर्ड ये बताता है कि कहीं ना कहीं उस समय मेरे मन में एक प्लान था कि मुझे एक ऐसी कंपनी बनानी है जो Export करे, है ना। लेकिन क्या होता है ना कि आगे बढ़ने की चाहत में कई बार आप आगे बढ़ने के रास्ते से ही भटक जाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ how I started my first export. मैंने अपनी पहली Export डील कैसे की और Export की शुरुआत कैसे की। कहते हैं ना कि किसी भी काम के एस्टेब्लिशमेंट के लिए हम सबसे पहले अपने आसपास के एरिया को देखते हैं। तो मैं भी यही कर रहा था, अपने आसपास के एरिया में धीरे धीरे Business को डेवलप करता जा रहा था। और जिस दिन मुझे रियलाइज़ हुआ, 2014 में मुझे रियलाइज़ हुआ, यार मैंने कंपनी बनाई थी मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड, इसका मतलब मैंने ऐसी कंपनी बनाई थी जो Export भी करेगी। और 2014 में हमने डिसाइड किया कि चलो अब Export पर थोड़ा ध्यान दिया जाए, क्योंकि Business का एस्टेब्लिशमेंट अच्छी तरह से हो चुका था। दोस्तों, मेरे जीवन की एक बहुत बड़ी मिस्टेक है कि मैंने 2012 में कंपनी बनाने के बाद Import Export 2014 में शुरू किया, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता था कि पहले Business को सेट कर लूँ, और Business को सेट करने का मतलब होता है सेल करना, और Export करने का मतलब भी सेल करना ही होता है। तो मैं बात करूंगा कि हमने जब export import export business में कदम रखा तो हमने कौन-कौन से स्टेप्स अपनाए और कैसे मैंने अपने पहले buyer को ढूंढा और buyer को ढूंढने के बाद कैसे उससे डील की। क्योंकि स्टार्टिंग के दौर में ना आप शब्दों में भी एक्सपर्ट नहीं होते, आप proposal में एक्सपर्ट नहीं होते, सामने वाला व्यक्ति आपसे बात करके समझ जाता है कि इसने पहले Export नहीं किया हुआ। तो सबसे पहला काम क्या हमने किया, सर्च करना शुरू किया buyer को वेब्स के थ्रू। आज बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जैसे इंडिया मार्ट है, ट्रेड इंडिया है, अलीबाबा है, एक्सपोर्टर्स इंडिया है, जहाँ पर बहुत सारे buyer एंड सेलर होते हैं। इसका मतलब जो buyer है वो कहीं ना कहीं मटेरियल तो खरीदता होगा, हर buyer अपने आप में मैन्युफैक्चरर नहीं होता। ये बात हमें अच्छे से पता थी। तो हमने अदर कंट्रीज़ के बायर्स को कांटेक्ट करना शुरू किया कि we are India's leading company of stainless steel modular kitchen manufacturing and export. तो क्या होता था, हम जब रेगुलर उनको आ, फॉलो करते थे और उनमें बहुत सारे लोग कहते रहे भाई अपने Business का proposal शेयर करें। कहते हैं ना कि जब हम शुरुआत में कोई चीज़ बनाते हैं तो वो परफेक्ट नहीं बनती, लेकिन यदि आप बनाने के बारे में सोचेंगे ही नहीं तो वो बनेगी भी नहीं। तो हमने proposal बनाया, लोगों को proposal सेंड किया, proposal रिजेक्ट हुआ, उसको अपग्रेड किया, उसकी कमियों को पूछा, जाना। कहते हैं ना आपका buyer ही आपको सबसे ज़्यादा बेस्ट आउटपुट दे सकता है कि आपके प्रोडक्ट में, आपके proposal में क्या कमी है। हमने अपने proposal की कमियों को दूर किया और रेगुलर हम proposal शेयर करते चले गए। और रोज़ हमारा यही काम होता था कि हमारी एक टीम बैठती थी, India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba या विदेश की अलग अलग कंट्री में अलग अलग साइट्स को हम सर्च करते थे जहाँ पर हम प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। जैसे मॉडुलर किचन के शोरूम्स कहाँ कहाँ पर हैं, यूएई में कहाँ शोरूम है, उज़्बेकिस्तान में कहाँ है, तुर्किस्तान में, अफ़गानिस्तान में, फिर जर्मनी में, पेरिस में, जहाँ भी हम लोग सर्च कर सकते थे सब जगह की वेबसाइट्स को सर्च करते थे और उसके बाद उनको रेगुलर मेल करते थे। मेल करने के बाद हम उस मेल में अपने कंपनी का पूरा proposal, सारी इन्फॉर्मेशन, हमारे प्रोडक्ट की डिटेल, प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन सब कुछ भेजते थे। और कई बार हम अटैच करते थे अपना कैटलॉग पीडीएफ फॉर्म में कि भाई ये हमारे कंपनी के प्रोडक्ट हैं जो अब तक हम लगा चुके हैं, तो ये सारे हम वहाँ भेजते थे। प्रोडक्ट्स की इमेजेस हो गई, प्रोडक्ट के Videos, हमने वीडियो बना रखे थे अपने प्रोडक्ट्स के, जहाँ जहाँ हमने किचन इंस्टॉल किए थे उनके Videos रेगुलर भेजते थे। फ्रेंड्स क्या होता है ना कि एक buyer ढूंढना ना अंधेरे में तीर चलाने के हिसाब से है। आप अंधेरे में लगातार तीर चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं और कब आपका एक तीर निशाने पर लग जाता है आपको अंदाज़ा भी नहीं होता। और उसके बाद जैसे ही पहला तीर निशाने पर लगता है ना, एक सवेरा हो जाता है और उसके बाद आप आसानी से सिलेक्टेड लोगों के साथ व्यापार की डील कर पाते हैं। तो हमारे साथ भी यही हुआ कि हमने वेब से बहुत सारे लोगों को सर्च किया, रोज़ 50 से डेली हमारी टीम जो बैठी हुई थी वो 50 टू 100, मतलब हमारी टीम का एक ही काम था, रोज़ाना सुबह ऑफिस में आना और 50 से लेकर 90 तक, 100 तक हम लोग नई नई वेबसाइट्स को सर्च करते थे और सर्च करने के बाद उनको अपना proposal भेजते रहे। मतलब डेली 100 लोगों की एवरेज में लगाऊं तो ऑन एन एवरेज 26 दिन हम एक महीने में काम करते हैं, चार हमारे संडे छुट्टी के निकल जाते हैं, तो लगभग 2600 लोग हर महीने हम कांटेक्ट करते थे। और 2600 लोगों को कांटेक्ट करने के बाद भी जब डील नहीं होती ना तो व्यक्ति डीमोटिवेट हो जाता है कि यार 2600 लोगों को कांटेक्ट किया, proposal भेजा, एक का भी रिप्लाई नहीं आ रहा है, एक का भी रिवर्ट नहीं आ रहा है। और ऐसा हम लगातार छः महीने तक करते रहे। मतलब आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने हज़ार लोगों तक हमने proposal भेजा। और जब हम proposal भेजते थे तो proposal से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस हम कलेक्ट भी करते थे कि हमारे proposal में क्या क्या कमी है। और उसके बाद रेगुलर उनका फॉलोअप करते थे। हमने proposal किसी को भेजा और proposal भेजने के बाद हम शांत नहीं बैठते थे, रेगुलर अगर उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर है उनसे बात करते रहे, परचेज डिपार्टमेंट के लोगों से मेल करते थे, कोई व्हाट्सएप नंबर मिल जाए तो व्हाट्सएप पर उनको regular catalogue, brochure, images, videos भेजते रहते थे। एक, एक कनेक्टिविटी बनी हुई थी हमारी। और धीरे धीरे करते करते ऐसे हमने हज़ारों लाखों लोगों तक अपना proposal पहुंचाया। अब जब कहते हैं ना कि आप 2600 लोग हर महीने नए सर्च कर रहे हैं और अगले छः महीने तक आप सर्च कर चुके हैं, तो मुझे कमेंट में लिख के बताना कि ये कितने लोग हुए। इतने लोग आप सर्च कर चुके हैं तो इतने में से केवल 0.01% लोग होंगे जो आपसे सैंपल मांगेंगे या बातचीत करेंगे। और हम तो यही चाहते थे कि लोग हमसे सैंपल मांगें, हमसे बातचीत करें। लोगों ने हमें कांटेक्ट करना शुरू किया और जितने व्यक्तियों से हम बात करते थे ना, देखिए क्या होता है, एक सेलर जो होता है ना, वो बात करते करते समझ जाता है कि सामने वाले व्यक्ति सिर्फ टाइम पास कर रहा है या एक्चुअल में वो इंटेंशनली buyer है जो आपके प्रोडक्ट को खरीद सकता है। तो जहां पर हमें लगता रहा यार ये बहुत इंटरेस्टेड buyer है, वहां पर हम फ्री सैंपल भेजते थे। और जहां हमें लगता रहा ये buyer है, खाली एक proposal लेना चाह रहा है, प्रोडक्ट को समझना चाह रहा है, इन्फॉर्मेशन चाह रहा है, तो हम बोलते रहे सर हमारे जो आ, जो सैंपल की हमारी कॉस्ट है वो ट्वेंटी डॉलर है, आप ट्वेंटी डॉलर हमें पे करेंगे तो हम यहाँ से आपको सैंपल भेज देंगे, है ना। तो हम बहुत सारे लोगों को सैंपल भेजने लगे। पहले शुरुआत में सौ सैंपल से ज़्यादा हम लोग फ्री सैंपल भेज चुके थे। उसके बाद में हमारा जो सिलसिला है वो शुरू हुआ पेड सैंपल्स का। पहले पाँच, फिर दस, फिर पंद्रह, फिर बीस, ऐसे ये नंबर बढ़ता चला गया और फ्री सैंपल का नंबर भी बढ़ता चला गया। कहते हैं ना कि आपने अथाह समुद्र में मछली पकड़ने का प्लान बनाया है, तो आपने ऐसा बड़ा जाल डाला है जिसमें कैप्चर करने के लिए हज़ारों लाखों लोग हैं, उनमें से कुछ ही लोग आपके पास आ पाएंगे। और हम तो चाहते थे कि लोग हमारे पेड सैंपल तक आएँ। और जब उनको सैंपल रिसीव हुआ, उनको हमने फॉलोअप करना शुरू किया, तो उनमें से कुछ व्यक्तियों ने और ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया और वो ये समझना चाहते थे कि अब आपकी कंडीशन क्या है, आप कैसे काम करेंगे। तो देखिए, एक ऑथेंटिक Business ओनर अगर वो है, कहते हैं ना कि हमें ये पता लग जाए कि हमारा buyer जेन्युइन है या नहीं, मतलब जो व्यक्ति आपसे माल खरीदना है वो आपको पेमेंट करेगा या नहीं, या ये बात तो उनकी तरफ से भी लागू होती है, वो भी ये समझ जाए कि मेरा जो सप्लायर है, मतलब हम जो हैं वो जेन्युइन है या नहीं। उसके लिए ज़रूरी क्या है, आपकी कंपनी की प्रोफाइल, अपनी कंपनी का कैटलॉग, कंपनी का शोरूम वीडियो, आपसे बात करने का तरीका, रेगुलर फॉलोअप, और आप किसी को छः महीने से फॉलो कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ऑथेंटिसिटी के बारे में पता लग जाता है। और वैसे भी हमारे Business में फिफ्टी परसेंट एडवांस होता है on order and fifty percent before delivery होता है। आप जैसे जैसे ही आप पेमेंट बिफोर डिलीवरी मांगते हैं तो बहुत सारे लोगों के मन में एक डाउट आता है, नहीं भाई आप जो प्रोडक्ट भेजेंगे हम कैसे वेरीफाई करेंगे प्रोडक्ट ओके है, क्वालिटी ठीक है, फिनिशेस ठीक है या नहीं, पैकेजिंग ठीक है या नहीं। तो हम उनसे कहते थे कि ठीक है सर आप फिफ्टी परसेंट एडवांस दो। और हमें हज़ारों ऐसे buyer मिले जिन्होंने कहा कि ठीक है we are ready ready for that, हम आपको क्रेडिट नोट देते हैं, आप मटेरियल प्रोडक्शन कीजिए। फ्रेंड ध्यान रखिए, अगर हमारा एक प्रोडक्ट वैल्यू पाँच छः लाख रुपए का है और अगर किसी ने दस प्रोडक्ट का ऑर्डर मुझे दे दिया तो पचास से साठ लाख रुपए का ऑर्डर मुझे मिल गया। और अगर उसने डिलीवरी नहीं उठाई तो मेरा ऑर्डर कैंसिल कर दिया तो, तो मेरा तो सारा Business ही ठप हो जाने वाला है। तो हमने क्या कहा कि आप फिफ्टी परसेंट एडवांस दो। और जैसे हमने फिफ्टी परसेंट एडवांस मांगना शुरू किया ना, तो जो हमारे बायर्स की लिस्ट थी वो फिल्टर हो गई। कहाँ चार सौ पाँच सौ buyer ऐसे थे जो कहते थे कि ठीक है हम डील करने के लिए तैयार हैं, वो सिमट कर तीन चार buyer पर आकर रुक गई। इसका मतलब हम समझ गए ये तीन या चार लोग ऐसे हैं जो हमसे डील करेंगे। और पहली बार जब एक व्यक्ति ने ये कहा कि ठीक है मैं बिफोर डिलीवरी तो दे दूंगा, लेकिन मुझको उसकी ऑथेंटिसिटी आप कैसे प्रूव करोगे, प्रोडक्ट की क्वालिटी की, फिनिशेस की, उसकी सारी डिटेलिंग की, तो हमने उनसे कहा कि सर आप हमारे मटेरियल को ना इंस्पेक्शन करा लें। आप इंडिया में किसी भी सी एच ए, कस्टम हाउस एजेंट से कांटेक्ट करें या ऑर्गेनाइजेशन से कांटेक्ट करें जो हमारे प्रोडक्ट को इंस्पेक्ट कर ले, एक बार चेक कर ले वहाँ पर। और हम जो भी मटेरियल भेजेंगे वो इंश्योरेंस के साथ भेजेंगे ताकि हमारा मटेरियल आपके फाइनल आपके डेस्टिनेशन तक बेस्ट क्वालिटी पहुंचे। अगर कुछ भी होता रहे इंश्योरेंस कंपनी उसको आपको क्लेम देने वाली है। पहला क्लाइंट जब हमारा सेट हुआ तब हमें ये कॉन्फिडेंस आया कि हाँ, हम एक राइट पाथ पर हैं। और जब पहली बार हमने मटेरियल डिस्पैच किया तो उसके लिए हमने ज़रूरत हमें जो लगी वो थी C H A, custom house agent. अभी क्या होता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है, जहाँ जहाँ पर समुद्र नहीं लगते वहाँ आईसीडी है, आईसीडी इनलैंड कंटेनर डिपो। आपका मटेरियल इनलैंड कंटेनर डिपो तक पहुंच जाए। अब उस इनलैंड कंटेनर डिपो का काम होता है आपका मटेरियल शिप के जरिए उस देश में भेजना जहां भेजना चाहते हैं। लेकिन आईसीडी तक भी मटेरियल पहुंचे उसमें भी बहुत बड़ी दुविधाएं हैं, परेशानियां हैं, डॉक्यूमेंटेशन है, प्रोसेस है, सिस्टम है। जब पहली बार हमें ऑर्डर मिल गया और 50% एडवांस मिल गया और हमने 30 दिन के अंदर मटेरियल बना के तैयार कर लिया, तो उसके बाद हमने सी एच ए को कॉन्टैक्ट किया और सी एच ए ने हमारा सारा का सारा डॉक्यूमेंट्स का काम कंप्लीट कराया और सी एच ए की हेल्प से हमने अपना पहला मटेरियल आईसीडी पर भेज दिया। हम लोग दिल्ली में अपनी कंपनी रन करते हैं तो हमारा आईसीडी तुगलकाबाद लगता है। हमने पहली बार जब मटेरियल तुगलकाबाद भेजा तो उसके बाद वो मटेरियल यहाँ से अपलोड हुआ और अपलोड होने के बाद सीधा हमारे पहले क्लाइंट टेक्सास यूएसए में पहुंच गया। कहते हैं ना कि जब आप पहली बार कोई चीज़ अचीव कर लेते हैं ना, वो बहुत बड़ी अचीवमेंट आपके लिए होती है और कुछ दिन बाद आपको उसकी आदत पड़ जाती है। और पहला ही हमारा जो एक्सपोर्ट गया वो टेक्सास यूएसए में गया, जिससे हमारा कॉन्फिडेंस इसलिए बूस्ट हुआ क्योंकि जब भी आप यूएसए की कंट्री में कहीं भी एक्सपोर्ट करते हैं ना, तो आपके डॉक्यूमेंटेशन, प्रोसेस, सिस्टम सबसे हार्ड होते हैं। तो मेरे पहले एक्सपोर्ट में ही सबसे कठिन डॉक्यूमेंटेशन जो था वो हुआ और सी एच ए के माध्यम से हम वो सारी चीज़ों को अच्छे से समझ गए। उसके बाद में रेगुलर, अब क्या कहते हैं ना कि भाई पहली बार आपको अंदाज़ा ही नहीं था कि ऑर्डर मिलेगा या नहीं मिलेगा। आप रोज़ाना 40-50 लोगों को कॉन्टैक्ट करते थे, एक महीने में 2600 को कॉन्टैक्ट करते थे। तो अब हमने नंबर ऑफ़ पीपल जो अपनी टीम में वो बढ़ाए, लोगों से कॉन्टैक्ट करने का तरीका और मॉडिफाई किया, क्योंकि अब तो हमारी डील हो चुकी है। जब मैं ट्यूशन पढ़ाता था तब भी एक ही बात देखता था कि अगर एक बच्चा आ सकता है मेरे पास पढ़ने तो 10 कैसे आएंगे, फिर 100 कैसे आएंगे। अगर एक टीचर मेरे साथ मिलकर मेरे कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ा सकता है तो 10 टीचर कैसे आएंगे और 100 टीचर कैसे होंगे। अगर मैं एक फ्रेंचाइजी खोल सकता हूं तो 10 कैसे खोलूंगा और 100 कैसे खोलूंगा। अगर मैं एक बार एक्सपोर्ट कर सकता हूं तो 10 बार कैसे करूंगा और 100 बार कैसे करूंगा। ह्यूस्टन टेक्सास यूएसए में हमारे क्लाइंट बनते चले गए, लगातार हम एक्सपोर्ट करते गए। फिर हमें लगा जर्मनी बहुत बढ़िया कंट्री है यार, चलो जर्मनी में एक्सपोर्ट करते हैं। और हमने जर्मनी को टारगेट किया, एक टीम को बिठाया जिनका काम था रेगुलर वेबसाइट को सर्च करना, वहाँ के बायर्स को देखना, उनकी ज़रूरत को समझना, उनको proposal भेजना, कैटलॉग भेजना, ब्रोशर भेजना, सैंपल भेजना, सैंपल के बाद प्राइसिंग पर बात करना और प्राइसिंग के बात करने के बाद 50% advance, 50% before dispatch, after inspection with insurance.
ये ऑफर हमने देना शुरू किया तो जर्मनी से हमारी डील हुई, यूएई में हमने डील की, उज़्बेकिस्तान, तुर्किस्तान, अफ़गानिस्तान, काबुल, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, ऐसे करते करते मैंने कहा था ना कि एक डील हो सकती है तो हमें ये सोचना है दस कैसे होंगी, और दस हो सकती हैं तो सौ कैसे होंगी, और सौ हो सकती हैं तो एक हज़ार कैसे होंगी। तो वो छोटी सी फर्म जिसका किसी समय पर नाम ज्ञान ओवरसीज़ था, उस समय भी हमारा उद्देश्य था एक एक्सपोर्ट बेस्ड कंपनी बनाना, फिर वो मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड बनी जिसमें हमने एक्सपोर्ट किया। और परेशानियां तो आती हैं, चुनौतियां तो आएंगी, लेकिन चुनौतियां जब आपके सामने आएंगी ना तो आपके सामने उसकी समस्याओं के समाधान भी आएंगे, वो लोग भी आएंगे जो समस्या को हल कर सकते हैं, है ना। इसीलिए ज़रूरत है अपने लक्ष्यों में वो भावनाएं पैदा करने की कि आप क्या पाना चाहते हैं, क्या अचीव करना चाहते हैं। हमने सोचा था हम एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमने एक्सपोर्ट किया, और आज मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड एक एक्सपोर्ट बेस्ड कंपनी है जिसमें हम stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobe और स्टील से बने इंटीरियर को एक्सपोर्ट करते हैं। फ्रेंड्स, एक्सपोर्ट करने के लिए ना कोई कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या प्रोसेस है, क्या सिस्टम है, इस पर बहुत सारे Videos आपको मिल जाएंगे, या आप मेरे चैनल पर भी इससे रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं कि डॉक्यूमेंटेशन क्या है, प्रोसेस क्या है और buyer कैसे ढूंढें। कहते हैं ना थ्योरेटिकल हम समझ लेते हैं buyer कैसे ढूंढें, पर प्रयास नहीं करते। आज मैंने आपको बताया हमने कैसे एक्सपोर्ट शुरू किया। यदि मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूं तो आप भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ज़रूरत है केवल वो दृढ़ विश्वास की कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।